Hello everyone, welcome to Evergreen study. तो आज की वीडियो में हम क्लास ट्वेल्थ की हिस्ट्री का चैप्टर नंबर इलेवन विद्रोही और राज करने वाले हैं। तो चलते हैं हम अपनी वीडियो की ओर। तो सबसे पहले अठारह सौ जो सत्तावन की जो क्रांति है वो कहाँ से स्टार्ट होती है ये देखते हैं। तो उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन में मंगल पांडे को क्या, मंगल पांडे ना दो अंग्रेजों को मार देते हैं, जिसके बदले में क्या है अंग्रेजी जो, जो सरकार है वो मंगल पांडे को फांसी पर लटका देते हैं उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन में। उनका मंगल पांडे का कहना था कि जो हम कारतूस सिपाही हैं वो कारतूसों को जो खींचते थे दांतों से अपने, उसमें गाय और सुअर की चर्बी का लेप है जिसे हम यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि इससे हमारा जो धर्म है वो भ्रष्ट हो रहा है। जिसके बाद क्या है इसकी तो डेथ कर देते हैं, लेकिन जो ये विद्रोह है तो सिपाहियों तक तो पहुंच ही चुका था, मंगल पांडे ने बता दिया था। जिसके बाद क्या है सिपाहियों ने वहाँ से वहाँ पर काम करना मना कर दिया था। वो बोल रहे थे हम कारतूसों को या तो आप मना कर दो नहीं तो हम यहाँ पर काम नहीं करेंगे। जिसके बाद जो अंग्रेजी सरकार है वो 9 मई अठारह सौ सत्तावन को क्या बोलती है, जो कि जो जो नौकरी से निकलना चाहता है, जो 85 जो सिपाही हैं वो नौकरी से निकलना चाहते थे, उन्हें 85 जो सिपाहियों को नौकरी से निकाल भी देते हैं। उसके साथ में क्या करते हैं ब्रिटिश सरकार, जो निकल रहा है ना 85 जो सिपाही हैं उन्हें 10-10 साल की अब सजा भी होगी। जिसके बाद ये विद्रोह अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति है वो दोपहर में मेरठ छावनी में पहुँचते हैं। ये विद्रोह है मेरठ में होता सबसे पहले, जो पैदल सैनिक होते हैं वो करते हैं। ये बाद में घुड़सवारों तक पहुँच जाता है, ये पूरे शहर में धीरे धीरे कर कर फैल जाता है। सबसे पहले जो सिपाही है वो क्या करते हैं, जो शस्त्रागार होते हैं, शस्त्रागार मतलब जहाँ पर बहुत सारे वेपन्स वगैरह शस्त्र रखे जाते हैं, हथियार रखे जाते हैं, वहाँ वहाँ शस्त्रागार बोला जाता है। जिसमें अंग्रेजों के उन्होंने हथियार चुराने के बाद क्या करा, बहुत सारे उनके जो अंग्रेजों के बंगले थे, साजो सामान था उनका, रिकॉर्ड दफ्तर थे, अदालत थे, वहाँ पर गए और उनके जो इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट थे उनको जला दिया उन्होंने। जिसके बाद वो सोचते हैं कि ब्रिटिश लोग हमें द, आ, क्या है दबा सकते हैं कभी भी, तो हमें क्या करना चाहिए, हमें एक लीडर की ज़रूरत है जो हमें सही दिशा दिखाएं, डायरेक्शन दिखाएं अच्छी तरीके से। तो 11 मई को वो क्या सोचते हैं कि बहादुर शाह जफ़र है वो दिल्ली में रहते हैं, तो 11 मई को ही क्या है लाल किले पर जाते हैं जहाँ पर शोर करने लग जाते हैं। उस समय जो बहादुर शाह जफ़र है आ, क्या है उस समय क्या है रमज़ान का महीना था और बहादुर शाह जफ़र है वो अपनी सीकरी खाकर उठे थे। तो वो शोर शराबा सुनकर बाहर आते हैं तो देखते हैं क्रांतिकारी हैं वो क्या करें, विद्रोह कर रहे हैं। वो बोल रहे हैं कि आप ना हमारे साथ मिल जाओ अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में। और वो सारा जो की घटना होती है वहाँ की अठारह सौ सत्तावन में जो कारतूस वगैरह के बारे में सब कुछ बहादुर शाह जफ़र को बता देते हैं। जिसके बाद क्या बहादुर शाह जफ़र के पास कोई भी कोई भी रीज़न नहीं रहता कि वो मना करे। उनको डर लगने लगा था एक बात का कि यदि मैंने मना कर दिया तो क्या पता ये मुझे ना मार दे, तो इसलिए उन बहादुर शाह जफ़र है उनकी बात को हाँ कर देते हैं कि मैं आपके साथ मिल जाऊँगा। अब ये आप भी ये सोचोगे कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति है, वो कहाँ, ये एक गाँव में स्टार्ट होगी, दूसरे गाँव में, ऐसे तो नहीं हो सकता। आप सोच के देखो, एक गाँव सुबह जा रहा है, एक गाँव शाम को जा रहा है, ऐसे तो विद्रोह एक साथ नहीं फैलेगा। तो लोगों ना इकट्ठा होके जाया करते थे। वो क्या क्या करते थे, शाम को तोप के गोले चलाते थे कि हम इधर से निकल रहे हैं, तुम भी निकल जाओ। कहीं कहीं लोग क्या बोलते हैं, बिगुल बजा कर भी संकेत देते थे कि हम निकल गए, अब तुम भी निकल जाओ। तो क्या है, एकजुट मुस्लिम और हिंदू को एकजुट करने के लिए वैसे तो लैंग्वेज नहीं समझ में आते, इसके लिए अलग अलग लैंग्वेज में अपील किया गया, हिंदी, उर्दू और फारसी भाषा का भाषा में अपील की गई, लिख कर बोल कर लोगों को समझाया गया, ठीक है। जो विद्रोहियों ने क्या करा, लखनऊ, कानपुर और बरेली जैसी जगह पर क्या करा, साहूकार और जो अमीर लोगों पर निशाना समझा। वो समझते थे कि क्या है, अंग्रेजों के क्या ये पिट्ठू हैं, बॉडीगार्ड रूप में काम करते हैं, उनके चमचे हैं। वो सोचते थे, वो सोचते थे कि हम ना इन पर आक्रमण करें, इनके जो पैसे वगैरह वो लूट लें, जिसके बाद क्या हम हथियार भी खरीद सकते हैं और अब हमारी जो फौज है, हमारी जो विद्रोहियों की जो फौज है उसके लिए भी हम क्या है पैसे वैसे जुटा लेंगे उनके खाने के लिए। मई और जून के महीने में जो अंग्रेजी सरकार थी वो बिल्कुल डरी हुई थी, उन्हें अपने घर बार खुद के जान बचाने की पड़ी हुई थी। और एक ब्रिटिश अफसर लिखते हैं कि ब्रिटिश शासन ताश के किले की तरह बिखर गया है। उस समय में संचार के क्या माध्यम थे ये देखते हैं। तो क्या है, एक सिपाही है वो दूसरे सिपाही के बारे में याद रखना, ये छावनी होती है, तो एक सिपाही दूसरे सिपाही से पूछेगा, अब ये ध्यान रखना, अब मैंने थोड़े से हिंट दे दिया आपको। विभिन्न छावनियों के सिपाहियों के बीच अच्छा सं, जो संचार था, ये याद रखना कि ये भी ऑप्शन में आता बुरा या नहीं था, तो आप याद रखना संचार अच्छा था। जो सातवें अवध, जो सातवें अवध के इरेगुलर कैवेलरी थे, उन्होंने मई की शुरुआत में कारतूसों को मना कर दिया था। तो वो 48 नेटिव को लिखते हैं, अपने ही दूसरे डिपार्टमेंट में ही लिखते हैं अपनी फौज में कि हमने तो कारतूस को मना कर दिया क्योंकि इससे हमारा धर्म है वो नष्ट हो रहा है, तो आप बताइए हमें। वो उनके इंतजार करते हैं कि उन्होंने पत्र लिख कर तो भेज दिया था फोर्टी नेटिव को, ये भारतीय ही सैनिक टुकड़ी है, ठीक है, याद रखना। उनके पास भेज दिया है कि आप बताओ कि आप हमारे साथ मिलोगे आक्रमण में। जिसके बाद क्या है, ये देखना, ये इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखना। विद्रोही के दौरान अवध की जो मिलिट्री थी, मिलिट्री पुलिस है, उसकी ड्यूटी क्या है, कैप्टन हार्सले एक ब्रिटिश ऑफिसर, ऑफिसर होते हैं, उसकी ड्यूटी वो है, वो है एक ब्रिटिश अफसर है, उसकी जो रक्षा बॉडीगार्ड की ड्यूटी है वो भारतीयों पे आ जाती है कि भारतीयों की, भारतीयों को कैप्टन हार्सले की सेफ्टी करनी है। जिसके बाद 48 नेटिव दूसरी सैनिक टुकड़ी भारतीय, भारतीयों की 41 नेटिव की ड्यूटी लगी थी उधर। जो कि वो बोलते हैं, जो मिलिट्री पुलिस है वो बोलती हैं कि हमने तो सारे जो तमाम गोरे अफसर हैं उनको ख़त्म कर दिया है। अब 41 नेटिव की ड्यूटी बनती है कि हम ना अब इसको भी ना मार देते हैं, कैप्टन हार्सले को। नेटिव और जो मिलिट्री पुलिस के बीच में क्या है लड़ाई स्टार्ट नहीं मतलब ऐसे कह सकते हैं कि बात वो एक दूसरे की मान नहीं रहे थे। फोर्टी वन नेटिव है, वो क्या बोल रहे थे, नहीं मारेंगे हम क्योंकि इसकी ड्यूटी हम हम पे आई हुई है। और मिलिट्री पुलिस बोलती है कि हम इसको मार देंगे, जिसके बाद क्या है, कोई भी समझौता नहीं हो पाता इनके बाद। जिसके बाद क्या है, एक रेजिमेंट एक पंचायती बुलाई जाती है, जो कि क्या है, एक चार्ल्स बोल हैं, एक इतिहासकार है, वो बोलते हैं कि जो कानपुर में क्या है, एक सिपाहियों के लिए क्या है, एक लाइन होती थी, लाइन जुड़ती थी, मतलब कि डिपार्टमेंट नहीं होते ऐसे अलग अलग जगह, आप पुलिस के भी देखते हो कई जगह ऐसे होते हैं। तो ये यहाँ पर क्या है, पुलिस बैठती थी, जिसमें कि जो फैसले हैं वो सामूहिक रूप से लिए जाते थे कि आज हम यहाँ पर आक्रमण करेंगे, ये यहाँ पर करेंगे, तो इसके बारे में तो हम ये देख सकते हैं। तो एक साइड जैसे पहले पढ़े लिखे तो नहीं होते थे, तो गाँव वगैरह में होती थी, जिसमें कि क्या है, आम ही जाति के जो लोग थे उनकी होती थी ये। तो एक जैसी सोच मिलती है एक जाति वाले लोगों की, तो इससे हम बात का पता लगा सकते हैं कि जो योजनाएँ बनती थी वो पंचायतों के द्वारा सामूहिक रूप से बनती थी, कोई एक आदमी नहीं लेता था, वो पंचायत में सब लोग बैठ के फैसले लेते थे। अब आप देखिए जो मैप में कहाँ कहाँ पर विद्रोह हुआ था, जैसे मेरठ में हुआ था, दिल्ली में, ग्वालियर में हुआ था, लखनऊ में हुआ था, बंगाल में हुआ था, सितारा में हुआ था, ये याद रखना, सितारा सबसे इम्पोर्टेंट है। सितारा वो है जो हड़प नीति लॉर्ड डलहौजी ने बनाई थी ना, सबसे पहले सितारे पर ही आक्रमण किया था, हड़प नीति सबसे पहले सितारे में ही की थी उन्होंने। तो अब देखते हैं, ये मैप जरूर याद रख लेना, कई बार क्वेश्चन आ जाते हैं मैप में। अब देखते हैं जो नेता थे, इम्पोर्टेंट जो नेता है उनको देखते हैं। जो इम्पोर्टेंट नेता है दिल्ली से होते हैं मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर, जिसका कमांडर चीफ कौन थे, कमांडर उनके साथ में काम कर रहे थे बख्त खान थे। अवध से थी बेगम हजरत महल, जिनका साथ कौन दे रहे थे, अहमदुल्ला। कानपुर से थे नाना साहेब। बिहार से थे कुंवर सिंह, कुंवर सिंह का साथ कौन दे रहे थे, अमर सिंह, उनके भाई हैं। लखनऊ से से बीज रीस कदर थे, याद रखना। और लखनऊ सॉरी झांसी थे, झांसी से थी रानी लक्ष्मीबाई। ये कुछ इंपॉर्टेंट नेता इनके बारे में याद रखना। और एक इम्पोर्टेंट बात आती है जो अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति है उसमें जनरल कौन थे, ये याद रखना, ये थे लॉर्ड कैनिंग, लॉर्ड कैनिंग थे। ये एक नंबर में क्वेश्चन आएगा कि सत्तावन की क्रांति के दौरान कौन गवर्नर जनरल थे, तो आपको याद रखना कैनिंग थे वो।
अब हमने ये तो देख लिया कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति कहाँ से स्टार्ट हो, कहाँ से स्टार्ट होती है, कहाँ कहाँ कौन कौन नेता होते हैं। अब ये देखते हैं कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई क्यों। ये तो एक कारण नहीं हो सकता कि कारतूस का इस्तेमाल है, सिपाही आ गए और झगड़ा करने लगे, एक कारण तो नहीं हो सकता। इसके पीछे बहुत सारे कारण होते हैं जिससे कि झगड़ा है वो और ज़्यादा बढ़ता है। जैसे आर्थिक कारण देखेंगे हम, राजनीतिक कारण देखेंगे, सामाजिक कारण, धार्मिक कारण, सैनिक कारण और तत्कालीन कारण देखेंगे, जिससे कि हमें ये जान पाएंगे कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति है वो किस प्रकार से हुई। तो ये वीडियो है, हम नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करेंगे। Thank you for watching.